तो भैया खुश मत होना कि रोहित शर्मा चले गए।
abhishek sharma का बल्ला ऐसा चला ऐसा चला, सौ रन के जो ऊपर जाके रुका, वो भी यार उस बंदे ने सैंतालीस बॉलों के ऊपर सौ रन का जो स्कोर सेट किया ना, ये सबसे बड़ी एग्जांपल है।
ये रिकॉर्ड तो ना रोहित शर्मा ने बनाया ना विराट कोहली ने। तो ये जो अगर हम बात करें abhishek sharma और रोहित शर्मा, ये कॉपी तो नहीं निकल के आ रही?
ये आईपीएल के लड़के नहीं, ये इंटरनेशनल खेलने वाले लड़के। यार abhishek sharma सौ स्कोर मारा है, ऋतुराज गायकवाड़ सतहत्तर स्कोर मारा है, वो भी कितनी बॉलों के ऊपर, सैंतालीस बॉलों के ऊपर। उसके बाद रहती सहती कसर आगे निकाल दिया rinku singh ने।
छियालीस बालों पे सेंचुरी बना दी अपने दूसरे ही इंटरनेशनल मैच में, छियालीस बालों पे सेंचुरी बना दी जनाब ने, सात चौके आठ छक्के।
rinku singh का जहां मर्जी जहां मर्जी पास पड़
rinku singh को तो बड़ा तनकीद कर रही थी पाकिस्तान की अवाम, और आज rinku singh ने मेरा ख्याल है अपनी परफॉर्मेंस से इन सबके मुंह के ऊपर तमाचा मार दिया।
अब पाकिस्तानी सिर्फ ट्रोल करना जानते हैं, जितना नहीं जानते। इंडिया की ये सी टीम अगर ए टीम होती ना, ये आपको तीन सौ से ऊपर स्कोर नजर आना था।
एक शर्मा गया दूसरा शर्मा आया, एक हिटमैन गया दूसरा सिक्स मैन आ गया है। और ये इनकी इस तरह की बैटिंग करता है ये लड़का के बॉलर्स को बिल्कुल पसीना पसीना कर देता है।
लेकिन abhishek sharma ने ये फीलिंग करवा दी वो सारे क्रिकेट फैंस को जो थोड़ा बहुत जो है अब भी परेशान है कि यार रोहित शर्मा नहीं रहे टीम में, विराट कोहली नहीं रहे टीम में, इस टीम का क्या होगा। और वो
जब देखें फिफ्टी की इसने, तब हमारे जो है कुछ नकली किंग जो बने हुए हैं वो होते शायद जो है वो दस बारह बॉलें लेके वो छह रन बनाती, यार फिफ्टी होने वाली है। जब सेंचुरी होती वो ये जो इसने अठारह रन तीन बॉलों पे बनाए हैं, वो शायद ये अठारह रन चालीस बॉलें खेल के बनाते।
ये जो जलने वाले लोग थे ना, जो मजाक कर रहे थे, जो, जो बेकार की बातें कर रहे थे, देखिए हंसे हम भी थे कल, लेकिन हंसने हंसने में फर्क होता है भैया।
सीधी सी बात है, आईपीएल के अंदर प्लेयर्स का, का रो, जो रोल है ना, प्लेयर्स को पॉलिश करने का।
के साथ चुके विद ईज उसने इतनी इजी इजी सिक्सेस मारे हैं, लग रहा है कि यार उस बंदे के पास सौ साल का एक्सपीरियंस है। वो विराट कोहली की क्लास से खेल रहा है। उसके साथ बात करें गायकवाड़ भाई सतहत्तर, rinku singh अड़तालीस।
rinku singh T twenty world cup में भी आए, लेकिन।
दोस्तों जिम्बाब्वे वर्सेज इंडिया के मैच में इंडिया ने पहले मैच में शिकस्त खाने के बाद दूसरे मैच में ऐसा धमाका किया कि यह पाकि की गूंज पाकिस्तान तक सुनाई दी। पहले मैच में जहां abhishek sharma जीरो पर रन बनाकर आउट हुए, वहीं दूसरे मैच में ऐसा धमाका किया कि सैंतालीस रन पर सौ रन बना के भारत नहीं बल्कि पूरे विश्व में अपनी गूंज सुनाई। पाकिस्तान में तो ऐसा हाहाकार मचा है कि वो रोहित शर्मा और विराट कोहली के संन्यास लेने के बाद जहां उम्मीद लगाए बैठे थे कि अब इंडिया में कोई ऐसा हिटर बैट्समैन नहीं रहा, वहीं abhishek sharma और रिंकू शर्मा, रिंकू शर्मा जैसे बैट्समैनों की ऐसे धमाकेदार बल्लेबाजी करने के बाद उन्हें अपने आप में नहीं समझ में आ रहा कि आखिर इंडिया में इतने हिटर बैट्समैन ही क्यों पैदा होते हैं। हमारे बाबर आजम घंटे का अठारह रन बनाने में छत्तीस गेंदें लेता है और वहीं भारत के अठारह रन मात्र तीन गेंदों में ठोंक दिया। ऐसे हिटर बैट्समैन को देखकर पाकिस्तानी मीडिया में गजब का हाहाकार मचा है। तो आइए देखते हैं भारत के इस मैच को लेकर पाक मीडिया में क्या कुछ चर्चाएं चल रही हैं। मिलते हैं फिर वीडियो।
करेंगे। लेकिन जो बैटिंग abhishek sharma ने किया ना, यकीन माने तोड़ के रख दिया है जिम्बाब्वे के बॉलर्स को।
दूसरे ही अपने मैच में इस तरह से फियरलेस बैटिंग करते हुए मैंने किसी बल्लेबाज को नहीं देखा है भाई। ये बैटिंग आप देखें, एक जो है वो हिटमैन गया ना, तो यकीन माने सिक्स मैन आ गया है। मैंने इसको सिक्स मैन का नाम दे दिया है क्योंकि ये बंदा चौकू से ज्यादा छक्कों में जो है वो करता है भाई साहब डिपेंड। हर बॉल पे इसकी कोशिश होती है कि बॉल जो है बाउंड्री से बाहर उठा के मैं फेंकूं। एक शर्मा गया, दूसरा शर्मा आया, एक हिटमैन गया, दूसरा सिक्स मैन आ गया है। और ये इनकी इस तरह की बैटिंग करता है ये लड़का के बॉलर्स को बिल्कुल पसीना पसीना कर देता है। कल जो पहला मैच था इंडिया की टीम, आपको मालूम है कि जिम्बाब्वे से आ रही, मैंने कल भी इस पे बात की थी कि यार चलें इसकी नेचुरल बैटिंग है, ये जो है वो खेलता ही ऐसे है, इसका स्टाइल ही है, लेकिन बाकियों को थोड़ा सा जो है विकेट रोक के खेलना चाहिए था। और आज abhishek sharma ने अपने पहले बॉल, पहला बॉल तो वाइड हुआ, उसके बाद अपने पहले बॉल पे आके छक्का लगाया और वो जो शुरुआत थी ना, उसके बाद जो एंडिंग हुई है ना, यकीन माने अनबिलीवेबल, इसको बोलते हैं यार अनबिलीवेबल बैटिंग। आप देखें कि 50 की अपनी छक्का लगा के 50 कर दी, और जब सेंचुरी की तीन छक्के लगा के सेंचुरी कर दी। ये होती है फेयरलेस अप्रोच कि जब आप अपने लिए नहीं बल्कि टीम के लिए खेलते हैं। आज आप देखें 50 की इसने, तब हमारे जो है कुछ नकली किंग जो बने हुए हैं वो होते, शायद जो है वो 10-12 बॉलें लेके वो 6 रन बनाते, यार 50 होने वाली है। जब सेंचुरी होती तो वो ये जो इसने 18 रन तीन बॉलों पे बनाए हैं, वो शायद ये 18 रन 40 बॉलें खेल के बनाते। और इस बंदे ने नहीं सोचा कि यार मैं जो है वो सेंचुरी के करीब हूं, मैं आउट हो गया तो मेरी सेंचुरी वेस्ट हो जाएगी। नहीं, उठा के छक्का, तीन छक्के, पहले उससे पहले एक ही ओवर में जो है वो मायर्स को 28 रन लगा दिए, और इस ओवर में जिस ओवर में आउट हुआ तीन छक्के लगा के अपनी जो पहली इंटरनेशनल सेंचुरी जो मुकम्मल कर लिया है। कई खिलाड़ी 30-30 40-40 मैचेस खेलने के बाद सेंचुरी नहीं बना पाते हैं। टी ट्वेंटी में कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके पूरे पूरे कैरियर 10-10 12-12 साल के कैरियर एंड हो जाते हैं, वो सेंचुरी नहीं बना पाते हैं। और abhishek sharma ने अपने दूसरे मैच में सेंचुरी बना दी है। और यकीन माने इस लड़के की जो अप्रोच है वो देख के दो लोगों को मुझे याद आती है। एक मुझे युवराज सिंह की याद आती है, वैसे इसके मेंटोर भी जो है युवराज सिंह हैं, ठीक है, उन्हीं की तरह ये खेलता है बिल्कुल जो है वो बगैर किसी डर के, बगैर किसी झिझक के, और बॉलर्स को चकनाचूर कर देने वाला काम ये करता है, ठीक है। और साथ में रोहित शर्मा की तरह दिलेराना बैटिंग करता है ये।
रन अपनी सेकंड इनिंग आपकी बात ठीक है ना, रोहित कर सके ना विराट ना बाबर आजम ना दुनिया क्रिकेट के ग्रेट्स नहीं कर सके जो अभिषेक ने कर दिया। आठ छक्के सात चौके विद ईज, उसने इतनी इजी इजी सिक्सेस मारे हैं, लग रहा है कि यार उस बंदे के पास सौ साल का एक्सपीरियंस है, वो विराट कोहली की क्लास से खेल रहा है। उसके साथ बात करें गायकवाड़ भाई 77, rinku singh 48।
Rinku Singh T twenty world cup में भी आए, लेकिन उसको रोहित शर्मा ने खेलने का मौका नहीं दिया।
हाँ <laughs> तो आज उसने बदला निकाला ना, मुझे लगता है आज उसने रोहित से बदला निकाला है, आज उसने जिम्बाब्वे से बदला नहीं निकाला।
हाँ हाँ,
लेकिन जिम्बाब्वे ये बात याद रखेगी कि भाई हमने इंडिया के यंग लड़कों को दोबारा नहीं हराना, हमने इनको, आपने कहा इंडिया की सी टीम, मैं नहीं मानता, बिलीव करें सी टीम 234 रन करिए, ये सी टीम नहीं है, ये हमारी ए टीम से बेहतर है। अगर इनका हमारी ए टीम से मुकाबला करा दें, ये हमें चपेड़े मारें ग्राउंड में खड़े होकर। यकीन करें जैसी आज क्रिकेट उन्होंने खेली है भाई साहब, 234 रन करना कोई मजाक नहीं है 120 बॉल्स के अंदर, और जैसे एक ओवर में अट्ठाईस अट्ठाईस रन, चौबीस चौबीस रन, छब्बीस छब्बीस रन, और इवन के इतने बड़े बड़े जाके छक्के मारना, एक सौ चार मीटर का छक्का मारा है।
अभी तो हम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से ही नहीं बाहर निकले कि एक और अपने आप में रिकॉर्ड बन गया है।
तो नो डाउट भाई जब तक टीम इंडिया खेलेगी रिकॉर्ड्स बनाएगी। इन्हीं लड़कों ने जाके 2026 का वर्ल्ड कप खेलना है। रोहित शर्मा की रिप्लेसमेंट इंडिया को चाहिए, उसके बाद अगर बात करें विराट की रिप्लेसमेंट चाहिए, रविंद्र जडेजा की रिप्लेसमेंट चाहिए, रिप्लेसमेंट रेडी है। एक शर्मा गया है तो दूसरा शर्मा आ गया है, विराट कोहली गया है तो गायकवाड़ आ गया, अभी shubman gill नहीं चला। बिलीव करें अगर shubman gill चल जाता तो भाई वो अपने आप में एक क्लास है लड़का, वो हंड्रेड कर सकता था, लेकिन rinku singh को पूरी बॉल्स नहीं मिली, वरना वो भाई जैसे मारा था लास्ट ओवर में उसने बीस प्लस रन डाले हैं यार, छक्के चौके छक्के चौके, ये कौन सी क्रिकेट खेल रहे हैं?
बड़ी बात है।
हमारे प्लेयर्स को तो ऐसी क्रिकेट आती नहीं है, पता नहीं हमारे प्लेयर्स को कब ऐसी क्रिकेट आएगी।
हाँ।
लेकिन आज इंडिया ने भाई सबके मुंह बंद किए।
आप इंडिया के पास वाकई टैलेंट की कोई कमी नहीं है, क्योंकि वो आईपीएल से उनका जो आईपीएल है ना उससे काफ़ी प्लेयर्स जनरेट होते हैं उनके पास।
सही है, एग्री हंड्रेड परसेंट। हाँ।
और इसके अलावा इंडिया काफ़ी वर्क कर रहा है अपने क्रिकेट के ऊपर और उनके अवाम की भी बहुत सपोर्ट है उनको।
हम्म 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 हम्म
और वो आ, मैंने जहाँ तक नोट किया कि इंडिया के प्लेयर्स जो हैं वो बिल्कुल मतलब ज़ोर लगा के खेलते हैं, दिलो जान से खेलते हैं।
हम्म दिलो जान से कहते हैं। सर आज आज अगर हम बात करें आपसे, आपने मैच ज़ाहिर है हम उनके रिएक्शन ले रहे हैं जिन्होंने मैच देखे हैं।
और
आ, abhishek sharma के बारे में बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि दूसरा जो है आ, शर्मा जिन्होंने रिटायरमेंट ली है, रोहित शर्मा की रिप्लेसमेंट लगता है मिल गई है।
he is a very wonderful player Abhishek Sharma, और उसने आज जिस तरह खेला है जिम्बाब्वे के खिलाफ और जिस तरह उसने सिक्सेस और फोर मतलब चौके और बारिश कर दिया है, तो he is very talented player.
हाँ। कि बारिश कर दी। <laughs> हाँ। हाँ।
तो आगे जाके मज़ीद वो इंप्रूव होगा, जैसे उसको अच्छे कोचेज़ मिलेंगे और इंडिया की तरफ से उसको आईपीएल वगैरह और वो खेलेगा, मतलब लीग्स भी खेलेगा, तो काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगी उसमें।
हम्म।
और एक नया टैलेंट है, देखिए आगे क्या होता है।
एक नया टैलेंट है सर, इंडिया के जो पुराने खिलाड़ी उन्होंने रिटायरमेंट भी इसी वजह से ली कि भाई हम चाहते हैं अब हमारा जो नया टैलेंट है वो दुनिया के सामने अपना लोहा मनवाए, और देखिए वो किस तरह से टैलेंट को स्टेप बाय स्टेप प्रमोट कर रहे हैं।
जी, आपकी आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि जिस तरह इंडिया अभी अभी हाल ही में जो आईसीसी वर्ल्ड कप जीता और उनके लिए उनके जो सीनियर प्लेयर हैं उनके लिए एक बेस्ट चांस था, उनके लिए एक बेस्ट चांस था कि वो अच्छे से रिटायरमेंट मतलब लें, एक मतलब वर्ल्ड कप जीत के, ना कि ऐसे कि वर्ल्ड कप हारे तो बंदा रिटायरमेंट का ऐलान करे।
वर्ल्ड कप जीता जी। हम्म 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 हम्म।
उनके।
जिम्बाब्वे वर्सेस इंडिया के मैच में इंडिया ने दूसरे मैच में शानदार वापसी करते हुए 100 रन की करारी शिकस्त दी। जिम्बाब्वे ने जहां पहले मैच में जीत हासिल की, वहीं इंडिया ने अपने दूसरे मैच में जबरदस्त वापसी करते हुए जिम्बाब्वे को 100 रन की करारी शिकस्त दी। भारतीय बैट्समैनों की अगर बात करें तो पहले मैच में abhishek sharma जहां जीरो रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं दूसरे मैच में बेहतरीन वापसी करते हुए शानदार सैंतालीस गेंदों पर आठ छक्के और सात चौकों की मदद से अपना शतक पूरा किया और यह शतक के साथ साथ सौ रन का अंतर से जिम्बाब्वे को करारी शिकस्त दी। ऐसे बल्लेबाजी उन्होंने पेश की कि पूरे वर्ल्ड में हाहाकार मचा है कि जहां एक तरफ विराट कोहली और रोहित शर्मा के टीम इंडिया से टी ट्वेंटी प्रारूप में संन्यास लेने के बाद उनकी रिक्तता के लिए अफसोस जाहिर हो रहा था, वहीं इन्होंने ऐसी भरपाई की है जिसको लेकर पाकिस्तानी मीडिया पूरी तरीके से बौखलाई हुई है कि इंडिया के इतने हिटर बैट्समैन इंडिया में ही क्यों पैदा होते हैं। एक रोहित शर्मा और एक abhishek sharma, दोनों शर्मा ने मिलकर ऐसी बल्लेबाजी का मुजाहरा पेश किया कि पाकिस्तानी अपने बाबर आजम को भर भर कर गालियां दे रहे हैं। रोहित शर्मा की तो बात ही अलग है और abhishek sharma नए नए में ऐसे बैट्समैन का मुजाहरा पेश किया कि उन्हें बाबर आजम जैसे अपने बैट्समैन पर भरोसा नहीं हो रहा है कि ये किस घंटे का बाबर आजम कौन सा बैट्समैन है। आखिर abhishek sharma ने 33 गेंदों में 50 रन पूरा किया, वहीं सैंतालीस गेंदों में अपना शतक पूरा कर लिया। यही अगर बाबर आजम इतने रन बनाने होते तो वो दोहरे गेंद से ज़्यादा ज़्यादा गेंद झेलते और इतना हिटर बैट्समैन की तो बाबर आजम से उम्मीद ही न किया जा सके। वो सिंगल डबल करके उबाऊ बैटिंग करते हैं, जिससे पाकिस्तानियों का उनसे भरोसा ही उठ चुका है कि वो टी ट्वेंटी प्रारूप के लिए अच्छे बैट्समैन हैं। उन्हें टेस्ट क्रिकेट के अलावा वो टी ट्वेंटी या ओडीआई के लिए तो खिलवाना ही नहीं चाहिए। दोस्तों, भारत ने जिम्बाब्वे वर्सेज इंडिया की इस सीरीज में बेहतरीन वापसी करते हुए अपने शानदार बल्लेबाजी के बलबूते इस मैच में 100 रन के अंतर से शिकस्त दिया। जिम्बाब्वे टीम जहां एक्सपीरियंस वाली टीम थी, वही इंडिया की ये बी टीम है। इसमें सारे टी ट्वेंटी इसमें सारे आईपीएल खेलने वाले बल्लेबाज शामिल हैं, कोई भी एक्सपीरियंस बल्लेबाज इसमें नहीं है। लेकिन जिम्बाब्वे की ऐसी धुलाई की इस बैट्समैनों ने की जैसे इन्हें कोई लंबा अनुभव मिला हो। दोस्तों, इस तरीके की ताज़ा अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।